फतेहपुर ग्राम पंचायत में एक ही माह में यह दूसरी बार राशन का निःशुल्क गेहूँ वितरण शुरू। घर घर पहुँचाया जा रहा है राशन। खमनोर तहसील क्षेत्र के फतेहपुर ग्राम पंचायत में खाद्य सुरक्षा सूची व अन्य योजनाओं में चयनित लाभार्थियों को राशन के निःशुल्क वितरण का ग्राम पंचायत के कामा क्षेत्र में एक माह का अतिरिक्त राशन मिला। फतेहपुर सरपंच के निर्देशन में डीलर घर घर राशन पहुँचाने में लगे हैं। डीलर नानालाल खटीक की निगरानी में एक पिकअप लगवाकर राशन को घर घर पहुँचाया जा रहा है। ग्राम पंचायत के कामा क्षेत्र में डीलर ने लॉकडाउन की पालना करते हुए उपभोक्ताओं को घर घर राशन का गेहूँ बांटा। राशन डीलर नानालाल ने बताया कि राशन वितरण के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का भी पूरा ध्यान रख रहे हैं ताकि लॉकडाउन का पालन भी हो सके। उपभोक्ताओं को डोर टू डोर राशन वितरण किया गया। इसके लिए सरपंच जगन्नाथ प्रसाद डागलिया, होमगार्ड इंद्रेश जी, पंचायत सहायक खेम सिंह, आशा सहयोगिनी कार्यकर्ता चंपा देवी, वार्ड पंच वर्दीचंद और राशन वितरण में भावेश खटीक, विनोद खटीक ने सहयोग दिया ताकि राशन वितरण में सरकार के नियमों का पालन किया जा सके। कोरोना वैश्विक महामारी के संक्रमण को देखते हुए सरकार ने फिंगर मशीन बंद कर ओटीपी से ही गेहूँ का वितरण करने का राशन डीलरों को आदेश दिया है। जिसके मद्देनजर रखते हुए गवर्नमेंट के आदेशों की पालना करते हुए राशन डीलरों द्वारा राशन का गेहूँ वितरण किया जा रहा है। इसमें से प्रत्येक व्यक्ति को अगले तीन महीनों के दौरान मौजूदा निर्धारित अनाज के मुकाबले दोगुना अन्न दिया जा रहा है। यह अतिरिक्त अनाज मुफ्त में मिल रहा है। लॉकडाउन के बाद से गाँवों में सरपंच और पंचायत प्रशासन के कर्मचारी राशन वितरण से लेकर अन्य व्यवस्था देख रहे हैं। फतेहपुर सरपंच जगन्नाथ प्रसाद डागलिया ने बताया कि कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए देश भर में लॉकडाउन के चलते डाक विभाग वरिष्ठ नागरिकों को उनके घर जाकर पेंशन पहुँचा रहा है। डाकघर विभाग भंवर सिंह जी ने लॉकडाउन के दौरान पेंशन भोगियों को उनके घर जाकर पेंशन दी है।